आज रक्षबंधन है कलाई के चारों और एक पवित्र धागा बांध कर भाईयों और बहनों के बीच भावनात्मक बंधन का जश्रन मनाने का एक फिशेश अफसर। इस दिन सभी बहने अपने भाईयों को राखी बांधने में व्यस्त हैं पर उनमें से कुछ इस त्योहार को अपने भाई के साथ नहीं बलकि किसी और के साथ मना रहे हैं। और अगर नहीं तो वे हम मुझे राखी कुरियर करती हैं और मैं कैश ट्रांस फर कर देता हूँ ताकि वे जो चाहे खरीद सके वो मुझे हमेशा पैरेंस की पिटाई से बचाती थी। हर साल रक्षा बंधन का बेसबरी से इंतजार करती हूँ क्यूंकि इस मौके पर मुझे खूब सारे गिफिस मिलते हैं। ये त्योहार हम सब के लिए बहुत स्पेशल हैं। इस साल शूटिंग की वजह से परसनली सभी को राखी नहीं बांध नहीं पाऊंगी लेकिन हा सभी को मैंने राखी भिजवा जरूर दी हैं। बस अब गिफिस का इंतजार हैं। मुझे पूरे साल उसकी बहुत याद आती है और रक्षाबंधन पर घर जरूर जाती हूं। अपने पालतु जानवरों को राखी बांती हूं। पूजा शर्मा पूजा शर्मा रक्षा बंधन को त्योहार अपने पालतु जानवर, ब्रुनो और फिकी के साथ मनाती हैं, वे बताती हैं, डोनों मेरे भाई हैं और मैं हर साल उन्हें राखी बानती हूँ, वास्तव में, ब्रुनो मेरे लिए एक बड़े भाई की तरह है, व के होते हुए तो मुझे भाई न होने का अफसोस भी नहीं होता, हर साल पापा को राखी बानती हूँ, शुम्भांगी अत्रे रक्षा बंधन को त्योहार में हमेशा मेरे पिता के साथ मनाती हूँ, मैं दो बहनों के साथ बड़ी हुई और हम तीनों ने राखी बानतने के लिए हमारे आसपास के परिवार में कभी किसी को भाई नहीं माना, हमने अपने पिता के साथ ही इस त्योहार की परंपराओं का पालन करने का फैसला किया, यह एक रिवाज है जो मैंने पांच साल की उम्र से शुरू किया था, हर साल सुबह की पूजा के बाद हम पापा को रा खी बांधते हैं और बेसबरी से गिफ्ट का इंतरजार करते हैं